जय जिनेंद्र, प्रणाम। आज पावर ऑफ मंत्रा के डे जीरो आठ में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम सीखेंगे ओरा शुद्धि के कुछ प्रयोग कैसे करते हैं, कैसे हमारी ओरा शुद्ध होती है या अपने आप शुद्ध हो जाती है, वो आज हम देखेंगे। हमारे सभी ओरा, सभी लोगों की ओरा एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। मानव ऊर्जा क्षेत्र के साथ लगातार अन्य प्राणियों, पर्यावरण के ऊर्जा क्षेत्र के साथ बातचीत उनकी चालू रहती है। ऊर्जा का आदान प्रदान होता रहता है ओरा में। उदाहरण के लिए, अगर यदि आप कोई बड़ी भीड़ में या कुछ लोगों के साथ सुखा या अभिभूत महसूस करते हैं तो आपने इस अंतर संबंध का अनुभव किया है। आपकी आभा, आपके ऊर्जा क्षेत्र ने दूसरों की ऊर्जा को उठाया, ऐसा है। इसलिए हमारा ऊर्जा क्षेत्र अन्य प्राणियों के साथ साथ हमारे भौतिक पर्यावरण, विद्युत चुंबकीय प्रदूषण, वायु गुणवत्ता, जल की गुणवत्ता, हमारे द्वारा खाए जाने वाले भोजन और हमारी अपनी भावनात्मक स्थिति से भी प्रभावित होता है। ये सब हम जानते हैं कि इसी वजह से हमको जो शरीर में, स्थूल शरीर में शक्ति प्रदान होती है, ऊर्जा का ट्रांजैक्शन होता है, वही ऊर्जा का प्रभाव हमारी ओरा में भी आता है। जैसे किसी ने क्रोध के भावों से बनाई हुई रसोई अगर हम खाते हैं तो हमारी ओरा में भी क्रोध के परमाणु आ जाते हैं और हम भी क्रोध किसी के ऊपर करने लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें ओरा की रहती है और प्रभावित रहती है। जिस तरह हम अपने भौतिक शरीर की देखभाल करते हैं, ठीक उसी तरह हमें अपने आभा शरीर की भी नियमित देखभाल करनी चाहिए। और जो लोग हीलर है या उपचार करता है उनको तो आभा की सफाई एक दिनचर्या का हिस्सा ही बना लेनी चाहिए, क्योंकि एवरी डे उनको किसी न किसी को हीलिंग देना है और उपचार करना है और ओरा की ऊर्जा जो है उसका उपयोग करना है, उसकी ऊर्जा चैनल का उपयोग करना है, ऊर्जा चैनल में से पास होती हुई ओरा का उपयोग करना है। तो उन सभी को ओरा या आभा की सफाई करनी चाहिए। ये सभी डॉक्टर लोग को भी लागू होता है कि जो हर एक दर्दी उनके पास आता है जिनकी प्राण शक्ति वीक होती है, कहीं ना कहीं वो प्राण शक्ति में ओरा में गड़बड़ी रहती है, तो डॉक्टरों की ओरा भी उनको डेली क्लीन करनी चाहिए कुछ न कुछ तरीके से। जो भी तरीका आपको अच्छा लगे उस तरीके से डेली ओरा क्लीनिंग डॉक्टर लोगों को भी करना चाहिए, नर्स लोगों को भी करना चाहिए। जो भी लोग हॉस्पिटल में काम करते हैं और ऐसी जगह काम करते हैं जहाँ पे वीक प्राण शक्ति वाले लोग आते हैं और वो दूसरों की प्राण शक्ति खींचने के प्रयास में रहते हैं, तो अपनी प्राण शक्ति को बचाने के लिए, पावरफुल करने के लिए वहाँ हमें भरपेट भोजन के साथ ही काम करना चाहिए। हमारा पेट जो है हमेशा अन्न से भरा हुआ होना चाहिए। और कोई भी ऐसी जगह से जब हम जाते हैं हॉस्पिटल वगैरह तो खाना खाकर ही जाना चाहिए। भूखे पेट वहाँ पे कोई भी जगह पे काम नहीं करना चाहिए और जाना भी नहीं चाहिए। तो ये है एक ओरा की बात कि हमको जब जब हमारा पेट भरपेट होता है या हम कुछ खाना खाकर ऐसी कोई जगह पे गए हैं तो हमारी प्राण शक्ति पावरफुल रहती है और हमें कोई भी प्राण शक्ति, वीक प्राण शक्ति वाला अगर हमारा प्राण शक्ति खींच भी रहा है तो हमें कुछ थकान बकान का एहसास नहीं होता है। और दूसरा ये है कि कोई भी भावनात्मक स्थिति आती है हमारी ऐसी कोई भी, तो उससे भी हमारी ऑरा प्रभावित हो जाती है। जैसे कभी कभी हम ऐसे डर के माहौल से गुजर रहे हैं और हमारे घर के पास से डर डरे हुए निकल रहे हैं तो वहाँ का कुत्ता भी हमें देख के फंस रहा फंसता है, क्योंकि हमारी जो ओरा है, प्राण शरीर है, उसमें कहीं ना कहीं वो डर की वजह से ब्लैक स्पॉट्स होते हैं और वो जो कुत्ता है वो हमारे प्राण शरीर को देख सकता है, वो ब्लैक स्पॉट को देख के डर के मारे वो भी हमारी तरफ फंसता है। तो ये किस्सा सभी ने अपने जीवन में अनुभव भी किया होगा। तो अभी आभा को साफ करने के बहुत सारे तरीके हैं। दिन में आप बहुत सारा ताज़ा पानी पिए तो पानी से भी ओरा क्लीन हो जाती है। पानी की ओरा जो है अपनी ओरा में जाती है और ऊर्जा क्षेत्र को लहर वाला ऐसा गुनगुना तरीका रखना है। खुद के लिए समय निकाल के ध्यान लगाना, कलाओं में उलझना और आपकी आत्मा को पोषण देने वाली कोई भी चीज़ आपके ऊर्जा क्षेत्र में मदद करती है। मीन्स हम दिन भर में कोई भी ऐसा कार्य करते हैं जो आत्मा से रिलेटेड है और आध्यात्मिकता से रिलेटेड है तो वो हमारी ऊर्जा को अच्छा करने में, ओरा को अच्छा करने में बहुत ही सहायभूत होती है। यहाँ हम तीन सरल तरीकों से बात करेंगे जिससे आप अपनी आभा ओरा शुद्ध कर सकते हैं, जैसे कि पृथ्वी की ऊर्जा का उपयोग करना, नमक स्नान करना। तो ऐसे परिस्थिति की जो भी है मंत्र ऊर्जा, उसकी हम बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं पृथ्वी की ऊर्जा का उपयोग हम ओरा शुद्धि के लिए कैसे करते हैं। तो ये प्रयोग में आप अपने आप को प्रकृति की गोद में ले जाते हैं। पहाड़ों पे या साफ कुदरती वातावरण में जाकर गहरी सांसें लेना एक तरह से आभा को शुद्ध करना है। आप नंगे पांव घास पे भी चल सकते हैं, उससे भी हमारी ओरा जो है पृथ्वी की ऊर्जा से शुद्ध होती है। सुबह के सूरज की रोशनी में अपने आप को घेरे और उसकी एनर्जी से अपनी आभा को साफ करें, ऐसा भी आप कर सकते हैं। सुबह सुबह उठते ही जैसे ही सूरज निकलता है तो सूरज की रोशनी के सामने बैठ जाइए और कल्पना करें कि सूरज की रोशनी हमारी चारों ओर है और हमारी ओरा शुद्ध हो रही है। दूसरा तरीका है, एक पानी भरेली बाल्टी में एक या दो चम्मच समुद्री नमक डाल दे और उसके पिघलने के बाद उस पानी से स्नान करें, जिससे आपकी आभा शुद्ध हो जाएगी। जैसे हमने सुना है कि जो समुद्र में कुछ भी नेगेटिव तत्व या नेगेटिव है तो वो पॉजिटिव हो जाता है और समुद्र का पानी जो है कोई भी डेड या निर्जीव वस्तु जिसके पास ऊर्जा नहीं है उसको बाहर फेंक देता है। जैसे कि कोई भी आदमी का मृत शरीर है तो मृत शरीर शरीर समुद्र के अंदर नहीं रहता है, समुद्र उसे बाहर फेंक देता है क्योंकि उसमें एनर्जी नहीं है और वो नेगेटिव एनर्जी वाली कोई भी चीज़ या बिना एनर्जी वाली कोई भी चीज़ समुद्र अपने पास रखता नहीं है।
तो ये सारी चीज़ें समुद्र के पानी की एक गुणवत्ता या फीचर है। और उसी पानी से बना हुआ नमक अगर हम पानी में डाल के स्नान करते हैं तो हमारी बाल्टी का पानी भी एक समुद्र का पानी ही बन जाता है। और वो समुद्र के पानी से अगर हम स्नान करते हैं तो हमारी ओरा जो है, आभा जो है, वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाती है। उसमें जो भी ऊर्जा, स्थिर ऊर्जा है या यूज़फुल ऊर्जा नहीं है, वो ऊर्जा सारी हमारी ओरा में से निकल जाती है और हम अपने आप को एकदम हल्का फुल महसूस करते हैं, फ्रेश भी महसूस करते हैं, वो कि हमारी आभा की शुद्धि की वजह से <clears throat> होता है। आप ध्यान करके भी, तीसरा प्रयोग है कि आप ध्यान करके भी अपनी ओरा को शुद्ध कर सकते हैं। शावर लेते समय भी अगर आप स्नान करते हैं शावर से, तो शावर लेते समय भी आप एक कल्पना कर सकते हैं कि शावर के पानी के साथ वाइट लाइट जो है हमारे अंदर, जो पानी की बूंदों के साथ वाइट लाइट की रोशनी जो है हमारे अंदर प्रवेश कर रही है और हमारी ओरा को शुद्ध कर रही है। ऐसी कल्पना करते करते भी आप अगर शावर के शावर से साथ स्नान करते हैं तो आपको उसका भी फायदा रहता है कि वाइट लाइट जो है डिवाइन लाइट है, आध्यात्मिक लाइट है, आध्यात्मिक ऊर्जा है, जीवन शक्ति है, वो शावर के पानी के साथ आपकी ओरा को भी शुद्ध कर सकती है। तो इस तरीके से बहुत सारे तरीके हैं। आप किसी स्मेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। कोई स्मेल जो आपको फेवरेट है वो फेवरेट स्मेल लेंगे तो भी आपकी ओरा ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाएगी, चक्र बैलेंस होने शुरू हो जाएंगे। आप चक्र हीलिंग से भी ओरा शुद्ध कर सकते हैं। तो और भी बहुत सारे तरीके हैं। आप कोई ऐसा खाना खाए, फ्रूट खाए, आप कैसी कोई सी कोई घटना को याद करें जिससे आपकी वो जो ओरा है वो वापस बैलेंस हो जाएगी। तो हर एक अलग अलग तरीका है ओरा शुद्धिकरण का, लेकिन ओरा शुद्ध करना जो है वो बहुत ही ज़रूरी है और ख़ास करके उन लोगों के लिए जो वीक प्राण शक्ति वालों के साथ काम करते हैं और दिन भर रहते हैं, उनके लिए ख़ास ज़रूरी है। और जो आध्यात्मिकता में आगे बढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी खास ज़रूरी है। अब हम सीखेंगे मंत्र ऊर्जा से चक्र हीलिंग ध्यान कैसे करते हैं। आप कोई भी मंत्र पढ़ रहे हो, कोई भी मंत्र का जाप कर रहे हो, स्तोत्र का पाठ कर रहे हो, उससे हमारे चक्र हीलिंग कैसे कर सकते हैं, उसकी ऊर्जा से हम चक्रों को हीलिंग कैसे कर सकते हैं। तो ये हमें एक विधि है, उसके हिसाब से हम करते हैं। आपने बताया कोई भी मंत्र जाप करते हैं तो सबसे पहले मंत्र का जाप शुरू करने से पहले आप संकल्प ले, संकल्प के बाद में प्रार्थना करें, प्रार्थना के बाद मंत्र जाप करें और जाप करते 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 अपनी दृष्टि जो है आज्ञा चक्र पे रखे और ध्यान अपना मूलाधार चक्र पे ले जाए। सबसे पहले नीचे रीढ़ की हड्डी के एंड के ऊपर जो मूलाधार चक्र आया हुआ है वहाँ पे ध्यान रखे और कल्पना करें कि ये मंत्र जाप की ऊर्जा से मेरा मूलाधार चक्र हीलिंग हो रहा है, हीलिंग हो रहा है। वहाँ पे ऊर्जा का अनुभव करें।
और उस ऊर्जा के जो भी स्पंदन है, मीठे मीठे स्पंदन, वो स्पंदन का अनुभव करें। अब वहाँ से धीरे धीरे मंत्र ऊर्जा को ऊपर की तरफ आते हुए देखे और स्वाधिष्ठान चक्र है, स्वाधिष्ठान चक्र हीलिंग हो रहा है, हीलिंग हो रहा है, ऐसी कल्पना करें। वहाँ पे ध्यान अपना ले जाए, दृष्टि आज्ञा चक्र पे ही रखनी है, ध्यान सिर्फ ले जाना है। मंत्र ऊर्जा वहाँ पे पहुँच रही है। हमारे हर एक श्वास लेने के साथ हमारा स्वाधिष्ठान चक्र शुद्ध हो रहा है, श्वास छोड़ने के साथ स्वाधिष्ठान चक्र की ऊर्जा की जो भी अशुद्धि है वो बाहर निकल रही है और वहाँ के स्पंदन का अनुभव करें। इसी तरह बारी बारी आप एक एक चक्र ऊपर आते जाए, मणिपुर चक्र, स्वाधिष्ठान चक्र के बाद फिर हृदय चक्र, फिर विशुद्ध चक्र, फिर आज्ञा चक्र, फिर सहस्रार चक्र, उसके बाद में मेरे सारे चक्र जो है वो सारे चक्र हील हो गए हैं और सारे चक्रों के हीलिंग का स्पंदन का अनुभव मेरी मंत्र ऊर्जा के साथ मुझे हो रहा है, ऐसा अनुभव करें। थोड़ी देर अपने अनुभव करें और बैठे। थोड़ी देर के बाद अगर आपको लगता है कि मेरा जाप पूर्ण हो गया, ध्यान पूर्ण हो गया है, तो अपने दोनों हाथों को रब करके इसके अपने दोनों हथेलियों को आंखों पे रखे और मंत्र ऊर्जा की पूरी ऊर्जा का पूरे शरीर में जो प्रसार प्रचार हो गया है उसका बैलेंस होने का अनुभव करें। और फिर दूसरी बार दोनों हाथों को रब करके इसके थोड़ा वार्म अप होने के बाद अपनी बॉडी पे घुमाइए तो मंत्र ऊर्जा से जो भी ओरा होगी वो ओरा बैलेंस हो जाएगी। अब एक तीसरी विधि है, उसमें हम देखते हैं कि आप आसन में सुखासन में बैठ गए, अपने दोनों हाथों को अपने ज्ञान मुद्रा में रखा। अब जो भी मंत्र या स्तोत्र का आप पाठ करना चाहते हो उसकी ऊर्जा को आकर्षित होता हुआ देखें। धीरे धीरे वो ऊर्जा आकर्षित होकर आपके अंदर प्रवेश कर रही है और आपके सारे चक्र को हील कर रही है, हील कर रही है। ऐसा उत्कृष्ट भाव से सोचे, थोड़ी देर शांत बैठे और ऊर्जा के स्पंदन का अनुभव करें। जैसे आपको लगे कि आप में ऊर्जा का असर हो गया है तो धीरे से धीरे धीरे से एक बार ओम का उच्चार करके ध्यान को पूर्ण करें। अपनी दोनों हथेलियों को एक दूसरे के साथ खींचे, थोड़ा वार्म अप होते ही अपनी दोनों आंखों पे रखे और फिर पूरी बॉडी पे घुमाए, जिसे पूरे शरीर में ऊर्जा बैलेंस हो गया। ये जो तरीका है वो तरीका बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि हमने अगर किसी भी मंत्र स्तोत्र का पाठ नहीं किया है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने मंत्र स्तोत्र का पाठ करके उसकी ऊर्जा, उसके वाइब्रेशंस जो है वो ब्रह्मांड में रख दिए हैं। हमको सिर्फ क्या करना है, उस ऊर्जा के वाइब्रेशन के साथ हमारी ऑरा की ऊर्जा या हमारी माइंड की ऊर्जा है उसको ट्यून करना है। जैसे ही ट्यून होगा तो वो ऊर्जा हमारी तरफ आकर्षित होने लगेगी और वो आकर्षित होकर हमारे अंदर प्रवेश करेगी। उसका सिंपल सा उदाहरण है कि बहुत ही अभी कलयुग है तो क्रोध के वाइब्रेशंस वातावरण में जगह जगह पे है। जिनको क्रोध आया है, जिन्होंने क्रोध किया है, उनके वाइब्रेशन एटमॉस्फेयर में जगह जगह है। तो जैसे ही हमको क्रोध का भाव आता है तो हमारा भाव तुरंत ही एक्सट्रीम कक्षा पे पहुंच जाता है, क्योंकि हमारे अंदर तुरंत ही आजू बाजू के जो भी क्रोध के परमाणु वाइब्रेशन है वो आकर्षित हो जाते हैं और अंदर प्रवेश कर लेते हैं। इसलिए हमको जब भी, भी क्रोध आता है तो वो तुरंत ही एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच जाता है। तो इसी तरह से आप जो भी मंत्र के पाठ हजारों लोगों ने, लाखों लोगों ने, लाखों सालों से, कई सालों से की है, उनकी ऊर्जा जो एटमॉस्फेयर में है उस ऊर्जा को ध्यान में रखते, उस ऊर्जा को याद करे, उस ऊर्जा को देखे, उस ऊर्जा को आकर्षित हुआ देखे, उस ऊर्जा के साथ ट्यून हुए अपने को देखे, अपने आप को, उस उस ऊर्जा को अपने सहस्रार चक्र के ऊपर लाइए। उसका जो गोलाकार गोला है ऊर्जा का, उसमें से वो हमारे अंदर प्रवेश कर रही है, ऐसा होता देखे, सारे चक्र को हिल कर रही है, अंग उपांग को हिल कर रही है, बॉडी को हिल कर रही है, हमारे सारे शरीर को हिल कर रही है। ऐसा आप सोचे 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 सोचे, हो सकता है पहली बार आपको कोई अनुभव न हो, दूसरी बार कोई अनुभव न हो, लेकिन धीरे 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 आपका अवचेतन मन उस ऊर्जा को आकर्षित करेगा, आपके सर के ऊपर रखेगा, अंदर प्रवेश होगा और सारे जो भी अंग उपांग है उसको वो एनर्जी देने का कोशिश करेगा। तो ये एक बिना मंत्र जाप किए जब भी भी जो भी मंत्र की ऊर्जा है उस ऊर्जा को आकर्षित करने की विधि है। उस तरीके से भी आप ऊर्जा कर सकते हैं, आकर्षित कर सकते हैं, अपनी ओरा को शुद्ध कर सकते हैं। जय जिनेंद्र, प्रणाम।